दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि देश की बड़ी बैंकों ने 31 दिसंबर के बाद बिना चिप वाले ATM कार्ड को बंद करने का आदेश जारी किया था और जिसकी वजह से बहुत सारे ATM धारक परेशान थे। लेकिन दोस्तों, बैंक की तरफ से अब बिना चिप वाले ATM धारकों के लिए एक बहुत बड़ी राहत की खबर आई है और ये खबर यह है कि 31 दिसंबर के बाद भी आप बिना चिप वाले ATM कार्ड चला सकते हैं, जिसमें बैंक ऑफ बड़ौदा और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इस बात की पुष्टि की है। दोस्तों, आपको बता दूं कि आरबीआई ने यह घोषणा की थी कि सभी बैंकों के ATM कार्ड से लेकर फ्रॉड से बचने के लिए यह सुविधा जारी की गई थी, जिसमें ATM कार्ड में चिप लगाना जरूरी था, जिसके वजह से ATM कार्ड के फ्रॉड होने वाली घटनाओं से बचा जा सकता था। और इसके बाद आरबीआई ने यह घोषणा भी की थी कि 31 दिसंबर के बाद आपके बिना चिप वाले ATM कार्ड बंद हो जाएंगे। और आपको बता दूं कि बहुत सारे बैंकों ने अपने ग्राहकों को मैसेज भी जारी करना चालू कर दिया था कि 31 दिसंबर के बाद उनके ATM कार्ड अगर बिना चिप के हैं तो वो बंद हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, अब इसे बिल्कुल बदल दिया गया है। दोस्तों, आपको बता दूं कि बिना चिप वाले ATM में मैग्नेटिक स्ट्रिप को कॉपी करके पैसे निकाल सकते हैं, लेकिन चिप वाले ATM कार्ड से बहुत ही कम फ्रॉड हो सकता है, जिससे हैकर्स को पैसा चुराने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकती है। कहीं ना कहीं दोस्तों, इसको 31 दिसंबर के बाद चालू कर दिया गया है, लेकिन आपको मैं बता दूं कि आप जल्द ही अपने ATM कार्ड को चेंज करा लीजिए, क्योंकि आरबीआई की तरफ से कभी ना कभी ये नियम आएगा ही, क्योंकि फ्रॉड से बचने के लिए आरबीआई अपने तरफ से नए नियम लाने वाली है। तो दोस्तों, जस्ट इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लाया था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।